तो हाँ जी, कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे। तो Nisha's recipe book की तरफ़ से आपको दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। तो दीपावली का पर्व है तो चलिए कुछ ट्रेडिशनल मिठाई बनाते हैं। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी मावे की गुजिया की रेसिपी जो बहुत अच्छी बनती है। तो चलिए बनाते हैं। बर्तन लिया है एक मैंने, उसमें मैंने दो कप मैदा डाला है। एक छोटी चम्मच इसमें बेकिंग पाउडर डाला है। इसको अच्छे से मिलाएँगे। इससे क्या होगा कि जो हमारी गुजिया है वो बहुत नरम और बहुत ही सॉफ्ट बनेगी। अगर आपको गुजिया थोड़ी सी मतलब वैसे क्रंच वाली चाहिए तो आप बेकिंग पाउडर मत डालिएगा। ऐसे ही इसमें आप घी डाल के, ये मैंने पचास ग्राम घी लिया है। इसको मैंने मैदे में अच्छे से मिलाया है, इसको बहुत अच्छे से मिलाएँगे। इस तरीके से, इससे भी गुजिया बहुत सॉफ्ट बनती है, बहुत टेस्टी बनती है। तो इस तरीके से हाथ में ऐसे रगड़ेंगे तो क्या होगा कि मैदे में घी बहुत अच्छे से पूरा मिक्स हो जाएगा। बिल्कुल इस तरह से हथेली पे रख के दूसरे हाथ से इसको ऐसे रगड़ेंगे, बहुत अच्छे से हमारा घी मैदे में मिक्स हो जाएगा। तो ये देखिए कुछ इस तरह से मैदा हमारा हो जाना चाहिए, बिल्कुल ऐसे। तो अब बहुत ही थोड़ा पानी डालेंगे, बहुत ही थोड़ा पानी डाल के इसको हमें एक सख्त डो लगाना है। इस तरीके से इसको बहुत ही टाइट सा हमें इसका आटा लगाना होता है, बहुत कम पानी लगेगा। ये देखिए इस तरीके से अच्छे से मसलते हुए इसका अच्छा से ऐसे डो तैयार करेंगे, बिल्कुल ऐसे। देखिए अब इसको एक गीला कपड़ा लेंगे, उसके साथ में ढक के इसको साइड में रखेंगे। तब तक हम जो हमारी गुजिया की स्टफिंग होगी ना, उसको हम रेडी करते हैं। तो एक पैन लिया है, उसमें दो चम्मच घी डाला है मैंने और एक आधा छोटा कप इसमें सूजी डाली है। तो इसको बहुत ही लो फ्लेम में बिल्कुल ही हमें थोड़ा सा ही भूनना है। देखिए इस तरीके से इसका कलर सूजी का थोड़ा सा चेंज हो गया है। अब इसको गैस को करेंगे बंद। सूजी हमारी बिल्कुल अच्छे से भुन गई है, इसको रखेंगे साइड में। तो ये अब कुछ ड्राई फ्रूट लिए हैं मैंने, जिनको मैंने पहले से ही काट के रखा हुआ था। ये मेलन सीड है, खरबूजे के बीज, और ये मैंने कोकोनट पाउडर लिया है। ये देखिए, ये रेडीमेड है, मार्केट से लिया हुआ है। और ये किशमिश है, किशमिश को भी मैंने काट लिया था। काजू, और बादाम, इनको बहुत ही बारीक छोटा छोटा सा काट के रखा हुआ है। ये हम अपनी जो गुजिया की स्टफिंग है उसमें मिलाएँगे। अगर आप और भी ड्राई फ्रूट डालना चाहते हैं तो वो आपकी चॉइस है, आप कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। तो यहाँ पे एक मिक्सी का जार लिया है, उसमें एक कप मैंने चीनी डाली है और इसमें दो हरी इलायची है, इसको भी चीनी के साथ में ही डाल के पीस लेंगे। ये देखिए, इसका पाउडर बना लेंगे बिल्कुल इस तरीके से। चीनी पीस के रखेंगे साइड में और अब हम करते हैं अपनी स्टफिंग बनाने की तैयारी। तो ये मैंने 300 ग्राम मावा लिया है, ये खोया है, खोया मावा जो भी आप बोलते हैं। तो इसको हम मिलाएँगे, देखिए कितना नरम खोया है और जो हमने सूजी रोस्ट करके रखी हुई थी वो इसको इसके अंदर मिलाएँगे जो हमारे ड्राई फ्रूट थे, जो काट के रखे हुए थे। सारे अपने ड्राई फ्रूट भी हम इस खोए के अंदर मिक्स कर लेंगे। ये देखिए। और अब इसमें हम मिलाएँगे अपनी चीनी। ये एक कप माप के मैंने चीनी का पाउडर इसमें डाल दिया है। इतनी चीनी काफ़ी है। इसको भी कच अच्छे से करेंगे मिक्स। देखिए इस तरीके से हो जाएगी हमारी स्टफिंग तैयार। ये बहुत ही अच्छी और बहुत ही रिच स्टफिंग बनती है, बहुत टेस्टी लगती है गुजिया में। अगर आप बिल्कुल सूजी नहीं डालना चाहते हैं, सिर्फ मावे की ही स्टफिंग बनाना चाहते हैं, वैसे भी बन जाती है, लेकिन क्या होता है सूजी से थोड़ी बाइंडिंग अच्छी आ जाती है, तो इसीलिए सूजी डाली है मैंने। तब तक हमारा आटा देख लेते हैं, ये भी अच्छे से सेट हो गया है। देखिए कितना मुलायम हो गया है। हमने काफ़ी सख्त डो लगाया था, लेकिन ये बहुत नरम पड़ गया है। तो इनको कर लेंगे दो तीन हिस्सों में डिवाइड और इस तरह से इसके बहुत ही छोटे छोटे से पीसेस काट लेंगे, जिससे कि हमारी गुजिया की जो हमें स्टफिंग गुजिया बनाने के लिए जो हमें पूरियाँ बनानी है। ये देखिए इस तरीके से बहुत ही छोटी सी लोई लेंगे। गुजिया की जो पूरी होगी ना, वो जितनी ही पतली हो उतनी ही अच्छी बनती है। तो एक कटोरी में पानी रख लिया है मैंने। तो गुजिया बनाने के लिए इस तरह से ये गुजिया मेकर आता है, ये बहुत ईज़िली मार्केट से मिल जाता है। तो वैसे नॉर्मली इसी से ही गुजिया बनती है, लेकिन अगर आपके पास में ये नहीं है तो मैं आपको गुजिया हाथ से भी कैसे उसको बनाई जाती है वो भी बताऊंगी। तो चलिए पहले हम गुजिया मेकर के साथ में अपनी गुजिया बनाते हैं। तो गुजिया के लिए जो पूड़ी होगी ना, वो बहुत ही पतली, जितना ही उसकी ये पूरी पतली बेली जाएगी ना, तो गुजिया बहुत अच्छी बनती है। तो ये देखिए, तो इसको थोड़ा सा ये जो मेकर से ना थोड़ी बड़ी ही बना के रखेंगे, ये थोड़ी बाहर आनी चाहिए। तो अब इसके अंदर हम डालेंगे अपनी स्टफिंग।
इस तरीके से। और इसके किनारों पे साइड में अच्छे से लगाएँगे पानी, ताकि क्या है कि जब हम अपनी गुजिया को फ्राई करें ना तो वो खुल ना जाए। तो पानी से इसको अच्छे तरह से इस तरीके से अब करेंगे बंद, ऐसे अच्छे से दबाते हुए। और ये साइड का जो भी हमारा ये आटा बच गया था इसको करेंगे साइड में। और ये देखिए कितनी अच्छी डिज़ाइन में हमारी गुजिया बन के रेडी हो गई है। देखिए बिल्कुल ऐसे, बस ये अच्छे से आ, मतलब बंद हो जानी चाहिए ताकि जब फ्राई करते हुए ये तेल में खुल ना जाए। तो वो तो हो गई है जो हमने गुजिया मेकर से बनाई हुई है गुजिया। अब मैं आपको हाथ से कैसे बनाते हैं वैसे बताती हूँ। तो इसको हम एक कटोरी लेंगे, बिल्कुल इक्वल साइज़ में, बिल्कुल ही राउंड इसकी एक पूरी बना लेंगे, बिल्कुल ऐसे। देखिए अब इसके भी साइड में लगाएंगे पानी अच्छे से। इसके अंदर रखेंगे अपनी जो खोए की स्टफिंग बनाई थी हमने वो डालेंगे ऐसे बहुत ही आराम से। इसको करेंगे बंद। देखिए इसको अच्छे से चिपकाते हुए बहुत अच्छे से हमें बंद करना होता है। ये देखिए बहुत आराम से। अब ध्यान से देखिएगा, इसको ऐसे दबाएंगे, इसको ऐसे फोल्ड करेंगे, फिर हाथों से दबाएंगे अंगूठे से इसको इसके ऊपर फोल्ड करते हुए बिल्कुल इस तरीके से हम बहुत आराम से इसको देखिए कितना अच्छा ये बिल्कुल ही रस्सी जैसा इसका डिज़ाइन बन रहा है। ये देखिए इसको ऐसे ऐसे करके लास्ट तक बनाएंगे और ये देखिए कितना अच्छा गुजिया का हमारा डिज़ाइन बन गया है। ज़्यादातर जो रेडीमेड हम हलवाई की दुकान से गुजिया खाते हैं वो बिल्कुल ऐसे ही डिज़ाइन की बनाई होती हैं। ये देखिए तो हमारी गुजिया बनके हो गई हैं रेडी। तो गुजिया के साइड में से जो ये आटा बच जाता है, जो इसकी कटिंग होती है, तो इसको भी बहुत ही अच्छे से इसको मिला के इसकी दोबारा से हम इसकी पूड़ी बेल के इसकी गुजिया तैयार करेंगे। तो इसको भी आप गीले कपड़े से ढक के ही रखते जाइएगा, क्योंकि क्या होता है ना कि बहुत जल्दी सूखता है आटा। तो ये देखिए एक और तरीके से मैं आपको गुजिया बनाना बताती हूँ। अगर आपको हाथ से वैसे नहीं डिज़ाइन बना सकते हैं तो एक और तरीका है जिससे कि हम गुजिया बनाएंगे बिना मेकर के। तो इस तरह से गोल हम दो राउंड शेप में कटोरी से कट करके पूड़ियाँ बना लेंगे। उसके बीचों बीच में हम अपनी स्टफिंग रखेंगे, पानी लगाएंगे और इस तरह से दूसरी पूड़ी उसके ऊपर रख के बिल्कुल इक्वल ऐसे इसको जोड़ देंगे। अच्छे से पानी से अच्छे से चिपकाइएगा। ये लेंगे, ये देखिए ये फोक है, इसको अच्छे से साइडों से दबाते हुए बिल्कुल ऐसे, ये देखिए बिल्कुल ऐसे। एक इस तरीके से भी आप अपनी गुजिया बना सकते हैं, बहुत इजी वे है। अब अगर एक छोटी कटोरी है मेरे पास में, इसको और छोटा करेंगे, इसको बीच से काट के, ये देखिए। अब दोबारा से फिर इसके साथ में इसको साइडों से दबाते हुए इस तरीके से एक बहुत ही अच्छा सा गोल सा डिज़ाइन बन जाता है। तो इस तरीके से भी आप गुजिया बना सकते हैं, बहुत तरीके हैं गुजिया बनाने के। तो जिस भी तरीके से बनाइए बनाइए ज़रूर, ये बहुत टेस्टी लगती हैं। तो चलिए तेल हमारा गर्म हो गया है, गुजिया को करते हैं फ्राई। उसके लिए क्या तेल हाई फ्लेम पे रखिएगा, ये क्योंकि गुजिया को हमने बहुत पतला बेला था तो ये बहुत जल्दी फ्राई होती है। तो इसको हाई फ्लेम पे बहुत जल्दी पलटते हुए इनको फ्राई करेंगे, ये बहुत जल्दी बन जाती हैं और बहुत ही क्रिस्पी बनेंगी। तो अगर आपको वीडियोस अच्छी लगती हैं ना तो Nisha's recipe book के चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, ताकि मैं ऐसे ही बहुत ही अच्छी अच्छी रेसिपीज़ बनाती रहूँ और आपके साथ शेयर करती रहूँ। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब तो करना पड़ेगा और लाइक करिए और कमेंट करके बताइए कि आपको रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। और अगर आप कोई और रेसिपीज़ देखना चाहते हैं मेरे चैनल पे तो वो भी आप बताइए, ताकि कि आपके साथ में मैं सारी रेसिपीज़ शेयर कर सकूँ। तो उसके लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। तो लीजिए, गुजिया हमारी बनके हो गई है रेडी। तो इस दिवाली आप भी अपने घर पे ज़रूर बनाइए ये ट्रेडिशनली मिठाई जो बहुत टेस्टी बनती है, और अपनी दिवाली को बनाइए स्पेशल स्पेशल सी मिठाई के साथ में। तो एंजॉय करिए। तब तक के लिए हैप्पी दिवाली, सेफ दिवाली, और इसी तरह मेरे चैनल को देखते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए। तो फिर मिलते हैं कोई अच्छी सी रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए thank you for watching, bye bye.